जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, bped को लेकर आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछे जा रहे थे कि सर बी ए के बाद में क्या bped कर सकते हैं, bped करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, bped करने के बाद में कौन कौन से कैरियर ऑप्शंस हैं, गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर। तो आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो साथियों, आपके bped को लेकर जितने भी क्वेश्चन है उन सब का आंसर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो यदि आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों, बात करते हैं bped यानी कि बैचलर इन फिजिकल एजुकेशन। जैसे आपका बीएड होता है इसी तरीके से आपका bped होता है। यानी कि bped में क्या हो जाता है, फिजिकल और एड हो जाता है। यानी कि यदि आपको फिजिकल का टीचर बनना है, यानी कि पीटीआई टीचर बनना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, bped करना पड़ेगा। अब bped की यदि ड्यूरेशन की बात करें तो साथियों, जैसे बीएड आपका दो साल का कोर्स होता है, इसी प्रकार से आपका bped भी दो साल का कोर्स है। यानी कि कोर्स ड्यूरेशन कितनी होती है, टू ईयर। अब इसकी यदि हम बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो साथियों इसके लिए आपने किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ हो, यानी कि ग्रेजुएशन आपने किया हुआ हो, ग्रेजुएशन में कोई भी आपने किया हुआ हो, चाहे बी ए हो, बी एस सी हो, बीकॉम हो, बी बी ए हो, बी सी ए हो, यानी कि आप किसी भी सब्जेक्ट से आप ग्रेजुएट हो, उसके बाद में आपके उसमें जो परसेंटेज होनी चाहिए वो फिफ्टी परसेंट होना अनिवार्य है। यानी कि पचास परसेंट मार्क्स आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए। यदि आपकी कोई कैटेगरी लगती है एस सी एस टी, तो उसका आपको इसमें रिबेट मिल जाता है। यदि आपने कोई टेक्निकल डिग्री की हुई है, यानी कि आप बीटेक करे हुए हैं या बीई करी हुए हैं, तो उसमें आपको फिर पचपन परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन में। इसके बाद में बात करें साथियों यदि फीस की, तो साथियों इसमें अलग अलग यूनिवर्सिटीज की अलग अलग फीस होती है। अब यूनिवर्सिटी किस यूनिवर्सिटी से आपको करना चाहिए और किस यूनिवर्सिटी से नहीं करना चाहिए, तो साथियों bped के लिए जिस भी यूनिवर्सिटी से आप bped करें उस यूनिवर्सिटी का आपको एन सी टी ई का अप्रूवल जरूर चेक कर लेना है कि वो यूनिवर्सिटी एन सी टी ई से अप्रूव्ड है या फिर नहीं है। अब बात करें साथियों के bped करने के बाद में कौन कौन से कैरियर ऑप्शंस हैं, तो साथियों यदि हम गवर्नमेंट जॉब की बात करें तो गवर्नमेंट जॉब में भी काफी अच्छे ऑप्शंस हैं। यानी कि जितने भी स्कूल्स हैं, चाहे वो आपके ट्वेल्थ लेवल के हैं या फिर आपके टेंथ लेवल के हैं, तो उसमें पीटीआई टीचर की आवश्यकता होती है और वो वही बन सकते हैं जिन्होंने bped किया हुआ होगा। तो इनके लिए अलग से वैकेंसी निकलती है। तो आप bped के बाद में जो स्कूल्स में पीटीआई के टीचर बन सकते हैं। bped करने के बाद में आप योगा टीचर बन सकते हैं। bped करने के बाद में आपके पास में बहुत सारे करियर ऑप्शंस हैं, यानी कि आप अपना ट्रेनिंग सेंटर भी चला सकते हैं। bped करने के बाद में आप स्पोर्ट्स की इंडस्ट्री में भी जा सकते हैं। यदि कोई आप गेम खेलते हैं स्टेट लेवल का, नेशनल लेवल का, तो उसमें भी आपको बेनिफिट मिलता है। यानी कि bped करने के बाद में आप स्पोर्ट्स की इंडस्ट्री में जा सकते हैं, चाहे वो आपका कोई भी इंडस्ट्री है। तो साथियों ऑलमोस्ट मैंने सब सारी चीजें आपको क्लियर कर दी हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपको कोई क्वेश्चन रह गया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।